भाई पूरे हरियाणा से जो साथी मुझसे जुड़े हुए हैं सभी, ज़्यादातर उनमें से जो साथी हैं जिनकी एज निकल चुकी है हरियाणा पुलिस का फार्म भरने के लिए, यानी कि जिन्होंने 2019 में अपना फार्म भरा था, अब वो अपना फार्म भरते हैं तो अब इसमें उनका दिखाता है कि अभी हमारी एज है जो मतलब वो आपकी निकल चुकी है, आप इस फार्म के लिए एलिजिबल नहीं हैं। तो उन सभी साथियों के लिए वीडियो है जिनकी एज निकल चुकी है, चाहे लड़का है लड़की, मेल फीमेल कोई भी है, सभी का आपका इसमें सोल्यूशन है। ठीक है, ये क्वेश्चन है दोस्तों, हमारे पहले हरियाणा पुलिस का फार्म भरा था, अब उम्र निकल गई है तो क्या मैं नया फार्म भर सकता हूँ? तो दोस्तों इसका पूरा सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूँ। वीडियो पूरी देखें, समझें और फिर आप अपना फार्म दोबारा अप्लाई करें। सौ परसेंट आपका सोल्यूशन है, आपका फार्म ज़रूर भरा जाएगा, लेकिन आपका फार्म है वो फ्रेश नहीं भरा जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। पुराने वाले में ही आपकी एडजस्टमेंट होगी, मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो ऐसी ऐसी क्वेरीज के लिए सभी जो सोल्यूशन होंगे आपको पूरे दिए जाएंगे। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक शेयर ज़रूर करें, दोस्तों को मेरे साथ जो मेरा चैनल है उसके साथ ज़रूर जोड़ें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है दोस्तों, जो क्वेरी है दोस्तों मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। लिखा हुआ है against those post no recruitment process could be initiated and the same were cancelled by the Haryana Staff Selection Cancellation Commission Panchkula wide cancellation notice. ठीक है, 29 दिसंबर 2020 को ये नोटिस था जो पिछला हरियाणा पुलिस का, वो कैंसिल कर दिया गया था। The candidate who had earlier apply against the above category will also be eligible against the re advertisement post. जो पिछले कैंसिल हो गए थे उनकी एज निकल चुकी है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि उन वो एलिजिबल है नया फार्म भरने के लिए। ठीक है, पर फार्म कैसे भरा जाएगा मैं आपको ये पढ़ के उसके बाद बताता हूँ आपको। The government has decide to give a one time relaxation. ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है one time relaxation fees and age candidate who had applied against the advertisement. The advertisement छः बटे दो हज़ार उन्नीस, जिन्होंने छः बटे दो हज़ार उन्नीस में फार्म भरा था वो बिल्कुल एलिजिबल है, सौ परसेंट एलिजिबल है, चाहे उनकी एज निकल गई है चाहे कुछ भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Issue by Haryana Staff Selection Commission. However such candidate will have to apply afresh along with proof of depositing the application fees. They are required to upload the e challan along with the fresh application form and will proceed the original e challan at the time of test verification. ठीक है दोस्तों, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है अगर आपने पिछली बार भर्ती में फार्म भरा था और आप ये नया फार्म भरना चाहते हैं तो आपको उसमें एलिजिबिलिटी है। लेकिन दोस्तों एक बात बता दूं, ये जो नई भर्ती निकली हुई है इसमें आपको फार्म तो फ्रेश भरना पड़ेगा, लेकिन एट the time जहाँ पे आपका ऑप्शन आता है कि आपकी हाइट कितनी है, आपकी चेस्ट कितनी है, आपकी चेस्ट फुलाव के साथ कितनी है, तो वहाँ पे एक ऑप्शन आता है कि आपने ये फॉर्म पहले भरा था तो आपको वहाँ पे येस करना है, और जो पिछला फॉर्म आपने भरा था वो एप्लीकेशन नंबर है जो आपके पास, जो आपके पास प्रिंट आउट है उसमें एक रजिस्ट्रेशन नंबर है जो आपकी फार्म के बिल्कुल फ़ोटो के साथ में रजिस्ट्रेशन नंबर, एप्लीकेशन नंबर जो होता है वो आपको इसमें डालना है। फिर आपकी वही डिटेल, वही एज, वही एज क्राइटेरिया जो है आपका इसमें मेंशन होगा और वही आपका माना जाएगा, तो आप उस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपको फार्म भरने में कोई भी प्रॉब्लम है इस पॉइंट से रिलेटेड तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं दोबारा आपको रिप्लाई करूंगा उसके बारे में। सभी साथी जो भी फार्म भरने वाले, जो कैफ़े वाले जो दोस्त हैं, वहाँ पे भी जाके आप करा सकते हैं। अगर आप पानीपत से बिलोंग करते हैं और आपको फार्म में कोई प्रॉब्लम है, आप मेरे साइबर कैफ़े पे आके भी अपना फार्म भरवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जो उम्मीद है कि आपको कि आपका फार्म नहीं भरा जाएगा, कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप बेझिझक इसको करवाएं, एक बार थोड़ा प्रॉपर चेक करके इसको करवा सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है दोस्तों आपको ये फार्म, ये जो फार्म भरने की जो टेक्निक है आपकी, एज निकलने के बाद भी आप इस फार्म को भरवा सकते हैं, आपको समझ आ गई होगी। तो ऐसी ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।